trading view में कौन कौन से टूल किस किस चीज़ के लिए काम आते हैं, सारा कुछ इस वीडियो में अपन कवर करेंगे, तो बने रहना एंड तक इस वीडियो में। और अगर नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। सबसे पहले जान लेते हैं ये trading view का ऐप है, इस पे अपन Chart को एनालाइज करते क्या है, कौन सा सिंबल किस चीज़ के लिए रहता है और कौन सा आपके काम का है और कौन सा आपके काम का नहीं है। स्टार्टिंग फ्रॉम द लेफ्ट आपको सबसे पहले स्क्रीन पे दिख जाएंगे ये पूरा लेफ्ट एरिया, ये सबसे ज्यादा काम की चीज रहती है trading view ऐप पे एंड इसको आप किस तरीके से यूज कर सकते हैं अपनी Chart को एनालाइज करने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं इस जगह से। तो जैसे ही आप इस एरो को क्लिक करोगे आपके सामने ये सारी चीजें आ जाएंगी। तो इसमें से आपके काम का कौन कौन सा चीज है जो कि आपको काम आने वाला है, सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूँ, उसके बाद अपन देखेंगे कि कैसे उसका यूज होता है। तो सबसे पहली चीज जो इस Chart पे आपको नजर आ रही है वो है ट्रेंड लाइन। ट्रेंड लाइन सबसे ज्यादा काम आएगी आपको trading view के Chart पे। आपको करना क्या है, ट्रेंड लाइन पे क्लिक करना है एंड सिंपली आपको लग रहा है कि Chart जैसे यहाँ से नीचे जाता हुआ नजर आ रहा है और आपको यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करनी है, तो आप इस पॉइंट पे से क्लिक करोगे और धीरे से ड्रैग करके अपने माउस को इस तरीके से लेके आओगे ताकि आपकी एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो जाएगी। तो ये वाला जो टूल है, सबसे पहला वाला ट्रेंड लाइन टूल, ये आपके बहुत काम आने वाला है जब भी आपको कोई ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है Chart पे। सेकेंड नंबर पे एरो जो कि आपके बिल्कुल काम का नहीं है, रे भी आपके काम नहीं आने वाला। इसमें से जो अगली चीज आपके काम आने वाली वो सीधा आएगी horizontal ray. What is a horizontal ray? जब भी आपको Chart में ऐसा कुछ लगे कि Chart यहाँ से आपको एक सपोर्ट लाइन, जो एक लाइन ड्रॉ करना है जिससे आपका Chart जहाँ पे रुक रहा है या फिर उस जगह से रिवर्सल ड्रॉ कर रहा है, तो आपको वहां पे ये लाइन काम आने वाली है। आपको वहां पे बस जाके कुछ नहीं करना, अपने माउस को लेके जाना है एंड सिंपली एक क्लिक करना है जिससे आपके में ये एक लाइन ड्रॉ हो जाएगी। इस लाइन से क्या पता चलेगा आपको कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस एरिया फॉर्म हुआ है जहां से प्राइस बार बार रेजिस्टेंस लेके नीचे की तरफ बढ़ रहा है। तो सेकेंड चीज जो आपके काम आने वाली है वो वो यही है। And now we will go further more. तो यहाँ पे नीचे आप चेक करोगे तो बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। फर्स्ट चीज आपको ट्रेंड लाइन काम आएगी इस चीज के लिए, सेकेंड आपको हॉरिजॉन्टल रे एंड थर्ड चीज जो आपको इस टाइप में काम आने वाली है वो है parallel channel. What is a parallel channel? Suppose करो अभी अपन ने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की जिससे हमें लग रहा था कि यहाँ से प्राइस जो है कंटिन्यू हिट करके नीचे जा रहा है, बट समटाइम्स होता क्या है कि कैंडल्स की बहुत ज्यादा विक रहती है, तो आपको लगता है कि यार ये भी कवर हो और वो भी कवर हो। उस टाइम पे आप क्या करते हो, एक पैरेलल चैनल ड्रॉ करते हो। सपोज करो आपने यहाँ से माउस को टैप किया एंड सिंपली यहाँ तक ड्रैग करके इसको ऐसा थोड़ा सा खींच लोगे ताकि आपका जो ज्यादा पोजिशन कवर हो, और आपका ज्यादा पोजिशन कवर होगा तो आपको उससे ये बेनिफिट होगा कि आपका कोई भी ट्रेड मिस नहीं होगा और आप फॉल्स ब्रेकआउट में बहुत कम फंसोगे। जैसे कई लोग क्या करते हैं, इस विक पे ट्रेड ले लेते हैं जबकि विक जो है वो ऑलरेडी हमारे ट्रेंड लाइन के अंदर आ रही है। तो ये इस चीज के लिए काम आने वाला है। ये पहला पार्ट तो पूरा हो गया। सेकेंड पार्ट में हमारा आता है फिबोनाची। फिबोनाची क्या होता है? फिबोनाची एक ऐसा टूल रहता है जिससे आपको पता चलता है कि भाई मार्केट कहाँ से रिवर्स होने वाला है। तो इसको आप कैसे यूज कर सकते हो, आपको सबसे पहले जाना है बॉटम पे, जो Chart का बॉटम है वहां पे इसको टैप करके पूरा ड्रैग करते हुए ऊपर के लेवल तक लेके आना है। सिंपली आपको यहाँ पे आके इसको पॉइंट कर देना है। अब इससे क्या पता चलेगा आपको कि जो Chart है हमारा वो अपना हाई मारने के बाद किस पॉइंट से मैक्सिमम चांसेस है कि रिवर्सल दिखा सकता है। तो बेसिकली इंपॉर्टेंट एरिया होता है 0.62 जो कि गोल्डन लेवल माना जाता है फिबोनाची का। और यहाँ पे अगर चेक करोगे तो 0.62 और 7 के बीच में इसने कंसोलिडेट किया और उसके बाद और फॉल आया क्योंकि Chart में बिल्कुल भी ऊपर जाने के लिए स्ट्रेंथ नहीं थी। तो ये सेकेंड टूल है जो आपके बहुत काम आने वाला है। थर्ड नंबर पे आएगा हमारा ये ड्राइंग टूल, जिसको आप यूज कर सकते हैं नॉर्मली Chart में कुछ अपने मार्क्स लगाने के लिए जो आपको बाद में याद रहेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो आप यूज कर सकते हो Chart पे अपने। एंड इसके बाद जो देखोगे, इसके बाद का ऑप्शन आ रहा है टेक्स्ट ऑप्शन, जो कि आपके बिल्कुल काम का नहीं है। एक बार काम आ सकता है अगर आप कुछ लिखना चाहो अपने Chart पे तो उस पर काम आ सकता है, अदरवाइज ये आपके काम का बिल्कुल नहीं है। नेक्स्ट चीज़ है ये पैटर्न्स। ये पैटर्न्स भी आपको Chart में एज अ beginner बिल्कुल काम नहीं आएंगे। ये एक्स्ट्रा चीज़ें दी गई है trading view ऐप पे जो आपके बिल्कुल काम नहीं आएगी। नेक्स्ट आएगा ये, ये बहुत लोगों को नहीं पता ये क्या चीज़ है। इस पे आपको सिर्फ काम आने वाला है एक लॉन्ग पोजीशन और एक शॉर्ट पोजीशन। जब भी मार्केट में आप अपनी एंट्री बनाने जाओ, जैसे इस एरिया से लग रहा है हमें मार्केट ऊपर जाएगा, तो यहाँ पे अपना लॉन्ग पोजीशन पे क्लिक करोगे एंड सिंपली यहाँ आके आके पॉइंट कर दोगे तो आपका एक लॉन्ग पोजीशन क्रिएट हो जाएगा। उसको फिर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, लाइक मेरा स्टॉप लॉस इस लेवल का है, मेरा टारगेट इस लेवल तक आता हुआ दिखेगा। तो ये होगा लॉन्ग पोजीशन। इसका पूरा अपोजिट आएगा हमारा शॉर्ट पोजीशन। आपको जाना है शॉर्ट पोजीशन पे क्लिक करना है। सपोज करो आपको लग रहा है यहाँ से मार्केट फॉल करेगा तो यहाँ आके पॉइंट कर दो उसको एंड सिंपली इसको उल्टा आपको यहाँ पे आके एसएल को फिट करना और अपने टारगेट को सेट करना है। तो यही टूल है जो आपको सबसे ज्यादा यूज आएगा trading view में। इसके बाद जो ऑप्शन है वो ये बिल्कुल काम का नहीं है, ये इमोजी ऑप्शन है जो कि आपको काम नहीं आएगा। अगला ऑप्शन जो आएगा वो आएगा मेजरमेंट का, ये होगा स्केल का ऑप्शन। इस पे अपन क्या पता करते हैं कि कोई भी Chart में कितनी परसेंट की मूवमेंट आई है। सपोज करो मेरे को यहाँ से इस पॉइंट तक जानना है कि मार्केट में कितने परसेंट की मूवमेंट आई है, तो मैं इस पॉइंट से पॉइंट करके इस पॉइंट तक ड्रैग करूंगा तो यहाँ पे मेरे को लिखा जाएगा कि कितने परसेंट की मूवमेंट हमें Chart में देखने को मिली है। यहाँ पे साफ दिख रहा है 0.69% की मूवमेंट इस पॉइंट से इस पॉइंट तक Chart ने दिखाई है। ये पता करने के लिए हम लोग स्केल टूल का यूज करते हैं। नेक्स्ट टूल है वो है एक मैग्नीफाइंग ग्लास, जो कि बिल्कुल काम का नहीं है। मैग्नेट भी काम का नहीं है। ये ड्राइंग आपको कंटिन्यू किसी चीज़ को करना है तो उसके लिए हेल्प करेगी। की लॉक, आई बटन, ये सारी चीज़ आपके काम की नहीं। तो लेफ्ट साइड में आपके काम की जितनी सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं लगेगा। बेसिकली Chart को आपको अगर Chart को एनालाइज करना है तो आपको मेन लगता है एक सपोर्ट एरिया, एक रेजिस्टेंस एरिया, एक पैरेलल चैनल एंड सिंपली एक trend line. And one more thing, एक चीज अपन ने भूल गया वो वापस से कवर करवा देता हूँ। यहाँ से अगर आप इस ड्राइंग के ऑप्शन पे जाओगे उसके बाद आपको ऐसे साइड करने के बाद यहाँ पे कुछ चीजें मिल जाएंगी। इसमें से जो आपको सबसे ज्यादा काम आने वाला है वो है ये रेक्टेंगल पार्ट। अब what is a rectangle?
सपोज करो यहाँ पे अगर चेक करोगे तो ये जो विक है, ये विक ने हमारी रेजिस्टेंस लाइन को क्रॉस कर दिया था, तो कई लोग यहाँ पे एंट्री बना लेते हैं, बट ऐसा नहीं होता। हमें हमारी सपोर्ट लाइन या रेजिस्टेंस लाइन कई बार एक जोन के पैटर्न में फॉर्म करनी होती है, तब के टाइम पे हमें काम आता है ये रेक्टेंगल एरिया। तो इसको कैसे ड्रॉ करते हैं, इसको आपने सेलेक्ट किया, आपको इसने अपने पॉइंट पे लगाना है और सिंपली ड्रैग करते हुए अपने रेजिस्टेंस लाइन की तरफ खींच लेना है। इससे आप देखोगे कि हमारा जो रेजिस्टेंस लाइन है वो काफी बड़ा हो चुका है और यहाँ से बार बार हमारा प्राइस जो है, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ ताकि इसकी क्लैरिटी मिल जाए आपको। यहाँ पे देखोगे बार बार हमारे रेजिस्टेंस लाइन से प्राइस ने हिट करके रिजेक्शन दिया है। अगर हमारे पास सिर्फ एक बेसिकली सिंपल हॉरिजॉन्टल रे रहती तो यहाँ पे हम लोग ट्रैप हो सकते हैं, बट अगर हमारे पास एक रेजिस्टेंस जोन है पूरा तो हमें ट्रैप होने के चांसेस बहुत कम है और यहाँ से हमें प्रॉपर हमारे रेक्टेंगल रेजिस्टेंस से रिजेक्शन देखने को मिला है। तो लेफ्ट साइड में trading view में जितनी भी काम की चीजें थी ये सारी मैंने आपको कवर करवा दी है। इससे ज्यादा एज अ beginner आपको कुछ काम नहीं आएगा, आपको जितने सारे टूल्स थे मैंने कवर करवा दिया है। अब राइट साइड पे आए तो राइट साइड पे इस मोमेंट पे आपको क्या काम आने वाला है, तो सबसे फर्स्ट नंबर पे आएगा आपको सिंबल सर्च। यहाँ से आप कोई भी Chart को सर्च कर सकते हैं। जैसे हमको कोई स्टॉक सर्च करना है, सपोज करो रिलायंस का, तो हम लोग सीधा जाएंगे रिलायंस को टाइप करेंगे एंड हमको रिलायंस मिल जाएगा। यहाँ से आप रिलायंस जैसे ही टाइप करोगे आपको रिलायंस का जो भी Chart है, इसमें रिलायंस पावर आ रहा है, हम लोग ने रिलायंस पावर का Chart जो है अपनी स्क्रीन पे लगा लिया। अब सेकंड ऑप्शन क्या आएगा, यहाँ पे आएगा आपको टाइम फ्रेम। ये फाइव मिनट टाइम फ्रेम का Chart है। सपोज करो आपको डिफरेंट टाइम फ्रेम पे सेट करना है तो आपके पास पूरे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो जो भी टाइम फ्रेम पे आपको अपनी Chart की एनालिसिस करनी है। जैसे थर्टी मिनट्स हो गया, थर्टी मिनट्स का ये Chart आपके सामने आता हुआ दिख जाएगा। अब नेक्स्ट चीज जो आपके सामने है वो है ये कैंडल स्टिक पैटर्न। ये ही आपको काम आएगी कैंडल्स। इसके अलावा जितने में भी टैप करोगे आपको कुछ समझ नहीं आएगा, तो बेटर ऑप्शन है आप कैंडल स्टिक पैटर्न पे ही स्टिक रहो और उसी पे अपनी एनालिसिस को कंटिन्यू करो। इसके अलावा आपके ऑप्शन आएगा इंडिकेटर्स। अब कई लोगों को इंडिकेटर्स लगाने की आदत होती है, बहुत लोग सोचते हैं इंडिकेटर कहाँ से लगाते हैं, तो यहाँ पे इंडिकेटर का ऑप्शन आता है, आपको जो भी लगाना है, जैसे फेमस है आरएसआई, आरएसआई पे टैप करो, यहाँ पे सिंपली एक बार क्लिक करोगे इस पे तो आपका आरएसआई इंडिकेटर जो है आपकी स्क्रीन के आगे आ जाएगा और आप इसकी हेल्प से अपनी ट्रेडिंग पे इंप्रूवमेंट ला सकते हो। इसके बाद के जो सारे ऑप्शन है ये आपको बिल्कुल काम नहीं आएंगे एज अ beginner. ये वाला आ सकता है एक बार Chart को एक बार रीसेट करने के लिए, बट इसके अलावा कोई भी ऑप्शन आपके काम के नहीं है, तो आप इस पे ध्यान मत दीजिए। एंड इतना ही चीज़ है जो आपको as a beginner trading view के ऐप पे सीखना है और अपनी अच्छी से ट्रेडिंग करनी है। अब जो एक गोल्डन पॉइंट है मैं आपको बताने वाला हूँ, लोग trading view में प्रीमियम खोजते हैं, trading view का प्रीमियम खोजते तो अगर आपको trading view का प्रीमियम चाहिए तो आपको कैसे मिल सकता है, आपको सिंपली Dhan app पे लॉगिन करना पड़ेगा। Dhan app पे trading view का प्रीमियम फ्री है, जिसकी हेल्प से आप यहाँ से मल्टीपल Chart, मैं यहाँ से इससे वन रेशियो फोर, ठीक है, यहाँ से one ratio even eight six, सारे के सारे Charts यहाँ पे मैं ड्रॉ कर सकता हूँ। ये सारा कुछ पॉसिबल होता है Dhan app की मदद से। उस पर पूरा का पूरा trading view का प्रीमियम फ्री है, तो इसका लिंक चाहिए डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट पे लिंक है, वहां से जाके ज्वाइन कर लो। और उसके बाद फ्री टेलीग्राम का भी लिंक होगा, वहां आके मेरे को मैसेज कर लो, आगे की प्रोसेस में सारा समझा दूंगा कि कैसे आप trading view का प्रीमियम फ्री में यूज कर सकते हो। I hope you like the video, video से कुछ हेल्प हुई होगी तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना।